हाई फ्रेंट्स आज के 44 मुविंग एवरेज स्टोक्स चेक कर लेते हैं सबसे पहले डेली टाइम फ्रेम में देखेंगे आज का पहला स्टोक है ल्टी आई जो 6840 पर क्लोज हुआ है सेकिंड स्टोक है आई नोक्स विन्ड जिसका क्लोजिंग फ्राइस 131.3 है नेक्स्ट स्टोक है आई ए एक्स जिसने 44 मुविंग एवरेज पर स्पोर्ट लिया है और 265.9 पर क्लोज हुआ है नेक्स्ट स्टोक है डोलर जिसका क्लोजिंग फ्राइस 459.9 है अब 15 मिनर्स टाइम फ्रेम पर स्पोर्ट लेने वाले स्टोक देख लेते हैं पहला स्टोक है हाइकल जो 550 पर क्लोज हुआ है नेक्स्ट स्टोक है जाइडूज वेल जो 1938 पर क्लोज हुआ है नेक्स्ट स्टोक है एंजल वन जिसका क्लोजिंग प्राइस 1180 है नेक्स्ट स्टोक है ग्रिंड वेल जिसका क्लोजिंग प्राइस 1858 है next stock है UBL जिसका closing price 1609 है next stock है बाल क्रिष्ना इंडेस्ट्रीज जिसने 44 moving average पर sport लिया है और 2257 पर close हुआ है next stock है बर्जर पेंट जिसका closing price 761.4 है next stock है Tata Motors जिसका closing price 492.4 है next stock है JCHAC जो 2001 पर close हुआ है next stock है Shun Pharma जो 764 पर close हुआ है यदी वीडियो पशंद आया तो लाइक कीजिए यसे ही और वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए Cाले जिसका जिसकास कीजए यदी और को जिसके जिसका जाएक के लिए ये पाने के लाइक कीजए भीठ टो जासे हैसी हुआ है next了